Jmol में Structures from Databases के टिटोरियल में खुशामदीद इस टिटोरियल में हम सीखेंगे PubChem Database से कीमियाई Structures लोड करना और Gcamp Paint में बनाए गए 2D Structures को Jmol में 3D Models में तबदील करना इस टिटोरियल को समझने के लिए आपको Jmol Application के साथ वाकिफ होना चाहिए अगर नहीं तो मुतलका टिटोरियल के लिए हमारी वेब साइट पर जाएं इस टिटोरियल को रिकॉर्ड करने के लिए मैं Ubuntu Linux OS version 12.04 Jmol version 12.2.2 Java version 7, Gcamp Paint version 0.12.10 और Mozilla Firefox Browser 22.0 इस्तमाल कर रहा हूँ मैंने एक नई Jmol Application विंडो खोली है Jmol डेटाबेस में दर्ज कंपाउंड के स्ट्रक्चर्स लोड करने की खासियत रखता है मेन्यू बार पर फाइल मेन्यू एक ओप्शन गेट मोल रखता है ये कीमियाई स्ट्रक्चर डेटाबेस पब केम से मोलिक्यूल लोड करता है ये प्रोटीन डेटा बैंक से प्रोटीन स्ट्रक्चर्स को लोड करने के लिए एक और आप्शन गेट पी डी बी रखता है इस खुसूसियत को वसी तोर पर दूसरे टिटोरियल में बयान किया जाएगा पैनल पर कीमियाई स्ट्रक्चर लोड करने के लिए गेट मोल पर क्लिक करें स्क्रीन पर एक इन्पुट डाइलॉग बॉक्स खुल जाता है डेटाबेस में दरज कोई भी मॉलिक्यूल टेक्स्ट बॉक्स में दरज जेल टाइप करके लोड किया जा सकता है Common Name या IUPAC Name, CAS Number, CID Number, Inchi Identifier या Smiles Identifier एक मखसूस केमिकल के Identification Number की मालूमाद के लिए PubChem Database वेबसाइट पर जाएए अब स्क्रीन पर फैनॉल दिखाते है इन्पुट टेक्स्ट बॉक्स में फैनॉल टाइप करें ओके के बटन पर क्लिक करें पैनल पर फैनॉल का मॉडल दिखता है हम मुख्तलिफ Rendering Options को इस्तामाल करते हुए फैनॉल के डिस्प्ले यानि इजहार को तबदील कर सकते है ये ओप्शन्स मेनु बार और पॉप अप मेनु में दर्ज किये गए है हम फैनॉल की बेंजीन रिंग में सबस्टिटुएंट्स शामिल कर सकते है सबसे पहले मौडुल में Atoms को लेबल करते है डिस्प्ले मेनु पर क्लिक करें और लेबल मुन्तखब करें फिर Number Option पर क्लिक करें अब Carbon Atom No.4 से मुनसलिक Hydrogen No.10 को Amino Group से तबदील करें मौडुल किट मेनु खुलें Option से Nitrogen मुन्तखब करें Hydrogen No.10 पर क्लिक करें पैनल पर ये पारा Amino Phenol का मौलिक्यूल है हम डिस्प्ले को Sticks डिस्प्ले से बदलेंगे मौडुल किट मेनु से एक्जिट करें यानी बाहर आएं पॉप अप मेनु खोलें नीचे Style पर जाएं स्कीम मुन्तखब करें और Sticks Options पर क्लिक करें पैनल पर हमारे पास Sticks डिस्प्ले में पारा Amino Phenol का मौडुल है कंप्लेक्स स्ट्रक्चर्स जिनका बनाना मुश्किल है पैनल पर आसानी से लोड किये जा सकते हैं मिसाल के तौर पर कॉलिस्ट्रॉल फाइल मेनु पर क्लिक करें Get Mole option पर क्लिक करें टेक्स्ट बॉक्स में टाइप करें कॉलिस्ट्रॉल ओके के बटन पर क्लिक करें पैनल पर कॉलिस्ट्रॉल का एक मौलिक्यूल दिखता है हम मौलिक्यूल की खुसूसियात जैसे Double Bond और Side Chain को हाइलाइट कर सकते हैं Double Bond को हाइलाइट करने के लिए सबसे पहले Double Bond के Carbon Atoms के रंग को तबदील करें टूल बार में Select Atoms आइकन पर क्लिक करें फिर Double Bond में शामिल हुए Carbon Atoms पर क्लिक करें Atoms के चारूं तरफ एक जर्द हेलो दिखता है पॉप अप मेन्यू खोलें नीचे Color पर जाएं पर में Rotate Molecule Option पर क्लिक करें कॉलिस्ट्रॉल मोडल में Double Bond अब नारंजी यानी ओरिंज रंग में है इसी तरह हम Side Chain में Carbon's को हाइलाइट कर सकते हैं पॉप अप मेन्यू इस्तमाल करते हुए रंग को जामुनी रंग में तबदील करें पैनल पर हमारे पास हाइलाइट की हुई एहम खुसूसियाद के साथ कॉलिस्ट्रॉल का मॉडल है एक तफ्वीज डेटा बेस से कैफीन का स्ट्रक्चर लोड करें मॉलिक्यूल में एहम खुसूसियाद को हाइलाइट करें डिस्प्ले को वाइर फ्रेम में तबदील करें. अब मैं J-Mole की एक और एहम खुसूसित बताऊंगा. हम दूसरे सॉफ्ट्वेर में बने मॉलिक्यूल्स के 2D स्ट्रक्चर्स को 3D मॉडिल्स में तबदील कर सकते हैं. यहां पैनल पर मेरे पात अमाइनो एसिड एलिनीन का स्ट्रक्चर है. इस मॉलिक्यूल को 2D स्ट्रक्चर जी केंपेंट नामी सॉफ्ट्वेर में बनाया गया था. स्ट्रक्चर को .mol फाइल के तौर पर सेव किया गया था. जी केंपेंट 2D कीमियाई स्ट्रक्चर्स बनाने के लिए ओपन सोर्स सॉफ्ट्वेर है. जी केंपेंट पर टिटोरियल्स मंदर जजैल लिंक पर दस्तियाब हैं. स्ट्रक्चर्स को बनाने और .mol फार्मैट में सेव करने के लिए अनलिसिज अफ कंपाउंड्स टिटोरि मैंने इन्हे .mol फार्मैट में अपने डेस्क टॉप पर सेव कर लिया है. सबसे पहले एलिनीन के 2D स्ट्रक्चर्स को जे मोल एप्लिकेशन में 3D मॉडल के तौर पर देखते हैं. मैं एक नई जे मोल विंडो खोलूंगा. टूल बार में ओपन फाइल आइकन पर क्लिक करे मैं डेस्क टॉप फोल्डर चुनूंगा और ओपन पर क्लिक करूंगा. एलिन.mol फाइल मॉन्तखब करें और ओपन के बटन पर क्लिक करें. स्क्रीन पर एलिनीन का मॉडल खुलता है. मॉडल किट मेन्यू खोलें और फिक्स हाइड्रोजन और मिनिमाईज ऑप्शन पर क्ल करें. स्ट्रक्चर पर हाइड्रोजन शामिल हुए हैं और एनर्जी मिनिमाईज हुई है. .mol फाइल के तौर पर हम मेन्यू बार और पॉप अप मेन्यू को भी इस्तमाल करके डिस्पले तबदील कर सकते हैं. यहां जे मोल में एडिनोसीन.mol का 3D मॉडल है और ये जे मोल में alpha-d-glucopyranose.mol का 3D मॉडल है. अब खुलासा बयान करते हैं. इस टिटोरियल में हमने सीखा pubcam database से कीमियाई structures लोड करना, phenol और cholesterol के डिस्पले में तबदीलियां करना, gcam paint में बने 2D structures को jmol में 3D मॉडल में तबदील करना, alanine, adenosine और alpha-d-glucopyranose के 2D structures को 3D मॉडल में यहां आपके लिए एक मश्क है. gcam paint में मंदर जजैल अमाइनो एसिडिस के 2D structures बनाएं. सिस्टीन, हिस्टीडीन, फिनाईल, एलिनीन. .mol फाइलों के तौर पर सेव करें. jmol में फाइलें खोलें और डिस्पले को तबदील करें. इस लिंक पर दस्तियाब वीडियो देखें. यह Spoken Tutorial Project का खुलासा करता है. अच्छी bandwidth न मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं. Spoken Tutorial Project टीम Spoken Tutorials का इस्तमाल करते हुए वर्क्शॉप्स चलाती है और ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को सनद देते हैं. मजीद मालूमात के लिए contact at spoken-tutorial.org पर लिखें. Spoken Tutorial Project टॉक्ट एटीचर प्रोजेक्ट का हिस्सा है. ये भारती हुकूमत के MHRD के ICT के जरिये कौमी खुआंदगी मिशन की तरफ से हिमायत शुदा है. इस मिशन पर मजीद मालूमात इस लिंक पर दस्तियाब हैं. इस सिक्रिप्ट का तरजुमा और सदाबंदी मैंने यानि वज़ात अहमद ने की है. शामिल होने के लिए आपका शुक्रिया.